हेलो मित्रों, मैं हूं Sumit Nagarkoti और आज मैं आपको एक शापित डॉल की सच्ची भयानक घटना सुनाने जा रहा हूं। और यह कहानी हमारे एक सब्सक्राइबर की है जिनके साथ ही एक खौफनाक घटना हुई थी। तो अब चलते हैं स्टोरी की तरफ। मेरा नाम अमित है और मैं अपने माँ पापा और अपनी छोटी बहन के साथ दिल्ली में रहता हूँ। मैं अभी कॉलेज में स्टडी कर रहा हूँ और अपना पॉकेट खर्च निकालने के लिए मैं पार्ट टाइम एक शॉप में जॉब भी किया करता हूँ। मेरी बहन अभी फिफ्थ क्लास में है। लगभग छः महीने पहले 19 मई को उसका बर्थडे था। हमने बहुत धूमधाम से उसका बर्थडे सेलिब्रेट किया और मैंने उसे एक बहुत ही खूबसूरत सी डॉल गिफ्ट की। मेरी बहन को डॉल्स के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता था। वो मेरे इस गिफ्ट से बहुत खुश थी। धीरे धीरे चार से पाँच दिन बीत गए और मेरी बहन उस डॉल से इस कदर अट्रैक्ट हो गई थी कि वो हमेशा उसे अपने साथ ही रखती। मैं अपने काम में बिज़ी रहता था, इसीलिए मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया। लेकिन लगभग एक महीने के बाद मैंने नोटिस किया कि वो रात में अकेले किसी से बातें करती हैं। जब मैं उसके कमरे में गया तो वो चुपचाप हो गई और पास में रखे डॉल का फेस उसने पीछे की साइड घुमा दिया था। मुझे कुछ अजीब लगा, लेकिन मैंने उसको टाइम से सोने के लिए बोलकर अपने कमरे में आकर सो गया। ऐसे ही दो महीने और बीत गए। मेरी बहन का व्यवहार दिन पर दिन अजीब होता जा रहा था। वो अब चुपचाप से सहमी सी अपने कमरे में बैठी रहती थी और हम लोगों से ज़्यादा बात भी नहीं करती थी। उसकी ये हालत देखकर मुझे उसकी बहुत ज़्यादा फिक्र होने लगी। मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया, लेकिन डॉक्टर को भी उसकी बीमारी समझ में नहीं आई। दिन ब दिन मेरी बहन की हालत बिगड़ती जा रही थी। वो बहुत ज़्यादा पतली और कमज़ोर हो गई थी। एक दिन मैं अपनी बहन के कमरे में गया, तभी मुझे उसके कमरे में एक अजीब सी निगेटिव एनर्जी फील हुई। मैंने अपनी बहन से अपने साथ उसे बाहर चलने के लिए कहा, लेकिन वो मेरे पीछे की तरफ पैनिक भरी नज़रों से देख रही थी। मैंने जैसे ही अपने पीछे की ओर देखा तो मैं अंदर तक सिहर गया। दीवार के कोने में छः से सात फुट की कोई काली परछाई सी खड़ी थी और मुझे देखते ही उसने एक क्रीपी स्माइल किया और उसका चेहरा बहुत भयानक लग रहा था। मैंने जैसे ही यह दृश्य देखा, मैं वहीं बेहोश होकर गिर पड़ा। जब मुझे होश आया तो मैंने अपने माँ पापा को अपने पास बैठा पाया। मैंने तुरंत अपने माँ पापा से अपनी बहन के बारे में पूछा कि वो कहाँ है। तब माँ पापा ने बताया, वो अजीब तरह से बर्ताव कर रही है और हमें नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है, इसीलिए हमने तुरंत उसको उस कमरे में लॉक कर दिया है। मैं बिना देर करते हुए पुजारी बाबा को बुला के ले आया। पुजारी बाबा को घर में घुसते ही बहुत ज़्यादा निगेटिव एनर्जी फील हुई। उन्होंने कहा कि तुम्हारे घर में बहुत ही बुरी आत्मा का साया है और उसने तुम्हारी बहन को अपने वश में कर लिया है, अब शायद वो नहीं बचेगी। ये सुनते ही मेरे माँ पापा उन पुजारी के पैरों में गिर गए।
और मेरी बहन को बचाने की मिन्नतें करने लगे। तभी मैंने वो डॉल वाली बात पुजारी बाबा को बताई तो वो समझ गए कि वो डॉल शापित है। उन्होंने तुरंत पूजा पाठ करवाना शुरू किया, जिससे वो दुष्ट आत्मा तड़पने लगी और वो मेरी बहन का शरीर छोड़कर वापस डॉल में कैद हो गई। मैंने और पुजारी बाबा ने उस डॉल को एक सुनसान जगह पर ले जाकर जला दिया, जिसके कारण हमें इस दुष्ट आत्मा के प्रकोप से छुटकारा मिला। सो फ्रेंड्स कभी कभी जब ये घटना याद आती है तो अंदर तक कांप जाता हूँ और पुजारी बाबा की बदौलत अब मेरी बहन पूरी तरह से ठीक है। So guys I hope you really like this story. अगर आपको मेरा यह कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज़ do subscribe.